नमस्कार बच्चों, Edu Villa Point चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए एक बार फिर से आपकी worksheet आ चुकी है और यह है आकलन कार्यपत्रक। तो देखते हैं कि आज के worksheet में हमें क्या करना है। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि यह worksheet है कक्षा आठ के सामाजिक विज्ञान की Assessment Worksheet संख्या आठ। ये आकलन कार्यपत्रक है और सामाजिक विज्ञान की है। यह उनतीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के लिए है। तो बच्चों, इस worksheet में जो प्रश्न पूछे गए हैं, पीछे के जो दो तीन क्लास की आपकी पढ़ाई हुई है उसी से संबंधित प्रश्न हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप सारे प्रश्नों को जानते होंगे, लेकिन चलिए हम लोग प्रयास करते हैं इन सारे प्रश्नों का हल करने के लिए। ये स्रोत आधारित प्रश्न है और कुल बीस अंक के हैं। पहला जो यह स्रोत आधारित प्रश्न है, यह चार प्रश्न होंगे इसमें और चारों एक एक नंबर के हैं। और उसके बाद यहाँ देखिए पाँच छः सात प्रश्न दिए गए हैं। ये तीनों प्रश्न दो दो अंक के हैं और तीन हैं तो दो या छः अंक हो गए। और बाद बाकी आठ और नौ जो प्रश्न हैं यह तीन तीन अंक के हैं और यह भी छः अंक के प्रश्न होंगे। और जो दस नंबर का प्रश्न है यह दीर्घोत्तरीय प्रश्न है और यह चार अंक का है। तो इस तरह से कुल बीस अंक के प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस स्रोत को पढ़ते हैं कि इसमें हमें क्या जानना है। नीचे दिए गए स्रोत को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्न संख्या एक से चार के सही उत्तर वाले विकल्प के गोले को काला कीजिए। तो चलिए पढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तर और अठारह सौ अस्सी के दशकों में ब्रिटिश शासन के प्रति असंतोष ज़्यादा गहरा हुआ। उस समय हम लोगों ने देखा कि बहुत सारे ऐसे कानून हुए जो कि भारतीय जनता के खिलाफ बनाए गए और भारतीय जनता की आंखें खुली कि अंग्रेज किस तरह यहाँ रंग भेद और वर्चस्व की नीति पर काम कर रहे हैं और अपने आप को श्रेष्ठ साबित कर रहे हैं। साथ ही भारतीयों पर इस तरह के कानून थोपे जा रहे हैं जिससे कि भारतीयों की जो मानवाधिकार है, इनके मानवता का हनन होता जा रहा है। जैसे कि अठारह सौ अठहत्तर में आर्म्स एक्ट पारित किया गया। आर्म्स एक्ट मतलब हथियार कानून, इसको आप कह सकते हैं। इस कानून में जिसके जरिए भारतीयों द्वारा अपने पास हथियार रखने का अधिकार छीन लिया गया। इस कानून के तहत कोई भी भारतीय अपने पास हथियार नहीं रख सकता था, बंदूक नहीं रख सकता था, गोला बारूद नहीं रख सकता था, रख सकता था। तो इससे भारतीयों को कमजोर करने का प्रयास किया गया और उसी साल वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट भी पारित किया गया जिससे सरकार की आलोचना करने वालों को चुप कराया जा सके। तो आपने पिछले worksheet में पढ़ा था कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट में यह प्रावधान था कि अगर कोई भी प्रेस सरकार के खिलाफ कुछ छापता है, कुछ ऐसी बातें जिससे कि सरकार की आलोचना हो रही हो, तो उस प्रेस को रातों रात बंद किया जा सकता है या फिर उसकी संपत्ति को जब्त किया जा सकता है। तो इस कानून में प्रावधान था कि अगर किसी अखबार में कोई आपत्तिजनक चीज छपती है तो सरकार उसकी प्रिंटिंग प्रेस सहित सारी संपत्ति को जब्त कर सकती है। अठारह सौ तिरासी में सरकार ने इल्बर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया। इल्बर्ट बिल एक तरह का कानून था और इस कानून में यह प्रावधान किया गया था कि अब भारतीय जज भी अंग्रेजों का मुकदमा देख सकते हैं। मतलब कि अंग्रेज अगर भारत में कुछ अपराध करते हैं तो भारतीय जज भी उसकी सुनवाई करेंगे। इससे पहले भारतीय जज को अंग्रेजों की मुकदमा का सुनवाई करने का अधिकार नहीं था। भारतीयों को अंग्रेजों की अपेक्षा नीच दृष्टि से और हेय दृष्टि से देखा जाता था, तो इसको लेकर काफी हंगामा हुआ। इस विधेयक में प्रावधान किया गया था कि भारतीय न्यायाधीश भी ब्रिटिश या यूरोपीय व्यक्तियों पर मुकदमे चला सकते हैं, ताकि भारत में काम करने वाले अंग्रेज और भारतीय न्यायाधीशों के बीच समानता स्थापित की जा सके। जब अंग्रेजों के विरोध की वजह से सरकार ने यह विधेयक वापस ले लिया तो भारतीयों ने इस बात का काफ़ी विरोध किया। इस घटना से भारतीयों में अंग्रेजों के असली रवैये का पता चला कि ये भारतीयों के बारे में क्या सोचते हैं। तो इस तरह से यह स्रोत था जिससे कि हमें इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। अब प्रश्न देखते हैं कि प्रश्न क्या क्या है। सबसे पहला प्रश्न है कि आर्म्स एक्ट कब पारित किया गया? तो ऑप्शन ए है 1870 में, बी है 1878 में, सी है 180 और डी है 1856। तो इसका करेक्ट आंसर होगा 1878, क्योंकि 1878 में ही आर्म्स एक्ट पारित किया गया था। अब प्रश्न दो है कि निम्नलिखित में से किस कानून के द्वारा भारत की अंग्रेज सरकार प्रेस की सारी संपत्ति को जब्त कर सकती थी? तो ऑप्शन ए है आर्म्स एक्ट, बी है इल्बर्ट बिल, सी है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट और डी है इनमें से कोई नहीं। तो किस कानून के द्वारा प्रेस की सारी संपत्ति को जब्त कर सकती थी? तो हम लोगों ने देखा है कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के द्वारा प्रेस की सारी संपत्ति को जब्त करने का अधिकार अंग्रेजी शासन को मिल गया था। इसके बाद प्रश्न तीन है कि इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था क्या था? तो ऑप्शन ए है भारतीयों को हथियार रखने पर पाबंदी, बी है कि भारत में अंग्रेजी सरकार के खिलाफ लिखने पर प्रेस की सारी संपत्तियों को जब्त करना, और सी है भारतीय और यूरोपियन जजों के बीच समानता बनाना, और डी है उपरोक्त सभी। तो यहाँ ऑप्शन सी होगा कि इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था भारतीय और यूरोपियन जजों के बीच समानता बनाना। नेक्स्ट प्रश्न चार है कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब लागू किया गया? ऑप्शन ए है 1878, बी है 1880, सी है 1856 और डी है 1870। तो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 में लागू किया गया था। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। अब यहाँ लघुत्तरीय प्रश्न है तीन, पांचवा प्रश्न है कि भारतीयों को भारत में अंग्रेजी शासन के खिलाफ किस बात ने प्रेरित किया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और कहाँ की गई और अपनी स्थापना के पहले 20 वर्षों में कांग्रेस को मध्यम मार्गी दृष्टिकोण वाला क्यों कहा जाता है?
आठवां प्रश्न है कि प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस की कौन कौन सी राजनीतिक मांगें थीं। और नौवां प्रश्न है कि मध्यम मार्गी कांग्रेस ने अधिक मांग क्यों रखी जबकि वो एक राजनीतिक संस्था थी। और नेक्स्ट दसवां प्रश्न है कि अपनी स्थापना के पहले बीस वर्षों में कांग्रेस द्वारा अपनी मांगों को अंग्रेजी सरकार तक पहुंचाने के लिए अपनाए गए तरीकों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न पाँच, प्रश्न पाँच है कि भारतीयों को भारत में अंग्रेजी शासन के खिलाफ किस बात ने प्रेरित किया। तो उत्तर है कि भारतीयों को भारत में अंग्रेजी शासन के खिलाफ अंग्रेजों द्वारा बनाए गए दमनकारी कानून ने प्रेरित किया। नेक्स्ट है प्रश्न छह कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और कहाँ की गई। तो उत्तर है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में मुंबई में की गई थी। उस समय मुंबई को बम्बई कहा जाता था, तो इसलिए आप बम्बई लिखेंगे। और प्रश्न सात है कि अपनी स्थापना के पहले बीस वर्षों में कांग्रेस को मध्यम मार्गी दृष्टिकोण वाला क्यों कहा जाता है। तो उत्तर है क्योंकि उस अवधि में कांग्रेस अंग्रेजों को न्यायप्रिय शासक मानती थी और ऐसा कोई कार्य नहीं करना चाहती थी जिससे अंग्रेज नाराज हो जाएं। नेक्स्ट है प्रश्न आठ कि प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस की कौन-कौन सी राजनीतिक मांगें थीं। तो उत्तर है कि प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस की राजनीतिक मांगें थीं विधान परिषदों में भारतीयों को ज़्यादा जगह, परिषदों को ज़्यादा अधिकार और जिन प्रांतों में परिषद, परिषद नहीं है, यहाँ परिषद लिखिएगा, परिषदीय नहीं, परिषद नहीं है, वहाँ परिषदों का गठन, सिविल सेवा परीक्षा लंदन के साथ साथ भारत में ही संपन्न हो और न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग किया जाए। प्रश्न नौ है कि मध्यम मार्गी कांग्रेस ने आर्थिक मांगे क्यों रखी जबकि वह एक राजनैतिक संस्था, संस्था थी। तो उत्तर है कि कांग्रेस राजनीतिक संस्था होने के कारण भारतीय नागरिकों की भी संस्था थी, इसलिए उसने आर्थिक मांगे भी रखी, जैसे लगान कम किया जाना, फौजी खर्चों में कटौती, वन कानूनों में सुधार इत्यादि। नेक्स्ट प्रश्न दस है कि अपनी स्थापना के पहले बीस वर्षों में कांग्रेसी द्वारा अपनी मांगों को अंग्रेजी सरकार तक पहुंचाने के लिए अपनाए गए तरीकों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो इसका उत्तर है कि अपनी स्थापना के पहले बीस वर्षों में कांग्रेस मध्यम मार्गी तरीके से अपनी बात सरकार तक पहुंचाती थी, जैसे प्रतिवेदनों द्वारा सरकार के पास अपनी बात पहुंचाना, जनमत निर्माण के लिए प्रतिनिधि द्वारा प्रयास और भाषणों में अंग्रेजी सरकार के कानून की निंदा करके लेखों के द्वारा और अखबार के द्वारा इत्यादि। तो बच्चों यह थी आपकी आठवीं असेसमेंट एसएसटी की और इसी के साथ आपकी असेसमेंट की worksheet समाप्त होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.